नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation I A S academy में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल हम लोगों ने UP tet दो हज़ार ग्यारह में ईवीएस में जो प्रश्न आए थे उसके शुरू के पंद्रह प्रश्नों को हल किया था और आज हम जो बचे के पंद्रह प्रश्न हैं उनको हल करेंगे। और आज का पहला प्रश्न है कि पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं। वे अवशोषण करते हैं किस गैस का? कार्बन डाइऑक्साइड का। क्योंकि पेड़ पौधे अपना भोजन बनाने के लिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और उस क्रिया में ये C O two carbon dioxide को क्या करते हैं? अवशोषित करते हैं। अगला प्रश्न, धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? मतलब ऐसा पत्थर जिसमें धातु पाए जाते हैं उसे हम कहते हैं अयस्क, क्योंकि जितने भी धातुएं होती हैं वो अयस्क से निकाली जाती हैं, इसलिए अयस्क को क्या कहा जाता है? धातुमय प्रस्तर। अगला प्रश्न है कि सामुद्रिक कछुओं को जीवांत जीवाश्म कहा जाता है क्योंकि वह एक सौ पचास मिलियन वर्षों से, मतलब एक सौ पचास मिलियन वर्षों से अधिक समय से पृथ्वी में उपस्थित हैं। भारतीय उपमहाद्वीप के जल भागों में पाए जाने वाले पांच प्रजातियों के समुद्री कच्छप में सबसे अधिक संख्या किसकी है? तो ये संख्या आपकी है ऑलिव रिडले की, और ये सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं उड़ीसा के तट पर। ठीक है, सबसे ज़्यादा संख्या भारतीय उपमहाद्वीप में किसकी है? ऑलिव रिडले की, जो उड़ीसा महाद्वीप उड़ीसा के किनारे सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। ठीक, अगला प्रश्न हमारा है, लवण जो जल का अवशोषण करता है कहलाता है, वह ऐसा लवण जो होता है वो कहलाता है हाइग्रोस्कोपिक लवण, जो जल को अवशोषित कर लेता है। ठीक, अगला प्रश्न हमारा है, भूकंप मापा जाता है। भूकंप को मापते हैं हम किसमें? रिएक्टर पैमाने पर। ठीक है, रिएक्टर पैमाने पर हम भूकंप को मापते हैं। और उसी के बाद देखते हैं डेसिबल। डेसिबल हम किसमें किसको मापते हैं? ध्वनि की तीव्रता। ध्वनि की तीव्रता मापते हैं हम डेसिबल में। विद्युत धारा मापी जाती है एम्पियर में। ठीक है, विद्युत धारा एम्पियर में मापी जाती है। और बल का मात्रक आपका होता है न्यूटन। ठीक, हमारा अगला प्रश्न है कि महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण है। महासागर में जल का स्तर क्यों बढ़ता है? हम जानते हैं कि लगभग सत्तानवे परसेंट जल, सत्तानवे परसेंट जल लगभग की बात कर रहा हूँ, इतना जल आपका महासागरों में पाया जाता है। और लगभग ढाई प्रतिशत टू पॉइंट फाइव प्रतिशत जल क्या कहाँ पाया जाता है? ध्रुवीय प्रदेशों में बर्फों के रूप में जमा हुआ है। और जब यही जल, यही बर्फ जो पिघलता है और जल के रूप में समुद्र में जाता है तो क्या होता है? तब हमारा जो समुद्र का स्तर है बढ़ता है। ठीक है, इसका सही उत्तर है ध्रुवीय प्रदेश में बर्फ का पिघलना। और हमारी पृथ्वी पर पीने योग्य पानी कितना है? वो है आपका पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत, और यही वह प्रतिशत है जो हमारे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है। कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड भी हमारे पृथ्वी पर पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत पाया जाता है और पीने योग्य पानी भी क्या है, पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत है। ठीक, अगला प्रश्न है, पारिस्थितिक तंत्र एवं प्राकृतिक अधिवासों का संरक्षण तथा उनके प्राकृतिक वातावरण में प्रजातियों का जीवनक्षम जनसंख्या का रखरखाव एवं प्रतिप्राप्ति के लिए प्रयुक्त पद है। तो इसका अर्थ ये है कि जो जीव जंतु का संरक्षण उनके निवास स्थान पर किया जाता है उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है स्वस्थानीय संरक्षण। मतलब कोई जीव जंतु जहाँ पे पाया जा रहा है वहीं पर वन्य जीव अभ्यारण्य बनाकर उनको संरक्षित कर दिया जाए, इसको कहा जाता है स्वस्थानीय, मतलब उसी स्थान पर संरक्षण करना। अगला प्रश्न हमारा है, वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस है। वातावरण में सबसे हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस कौन सा है? हमारा एस ओ टू, क्योंकि जब यही S O two H two O जल से क्रिया करता है तो यह बनाता है हमारा H two S O four, जो क्या है, एसिड है। ठीक है, जो एसिड है, और इसी के कारण इसी के कारण क्या होता है, हमारा अम्लीय वर्षा होता है। ठीक है, इसी कारण अम्लीय वर्षा होता है। अगला प्रश्न है, वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है। वायु प्रदूषण को किसके द्वारा कम किया जा सकता है? पहला है ऑप्शन है वृक्षों के द्वारा। जितना ज़्यादा हम वृक्ष लगाएंगे उतना ही ज़्यादा वायु प्रदूषण कम होगा। ठीक है, क्योंकि ये वृक्ष कार्बन डाइऑक्साइड गैस को अवशोषित कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ हमारा ऑप्शन एक सही है। अगला प्रश्न हमारा है कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को। ठीक, अगला प्रश्न हमारा है, सूर्य के हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? जो सूर्य से हानिकारक किरणें आती हैं उनको उससे सुरक्षा प्रदान करने वाला स्तर कौन सा है? हमारा ओजोन मंडल, क्योंकि ओजोन मंडल में ओजोन गैसें पाई जाती हैं और सूर्य से आने वाली जो पराबैंगनी किरणें हैं उससे ये हमारी सुरक्षा करती हैं। ठीक, उनको पृथ्वी तक आने नहीं देती हैं। अगला प्रश्न, किसी जगह के फ्लोरा और फ्यूना सूचित करता है। जो फ्लोरा और फ्यूना होता है वो किसी जगह के किस भाग को सूचित करता है? मतलब जहाँ पर पेड़ पौधे और जंतु पाए जाते होते, क्योंकि फ्लोरा का अर्थ होता है पेड़ पौधे और फ्यूना का हमारा अर्थ होता है जंतु, तो इसलिए फ्लोरा और फ्यूना किसे सूचित करते हैं? पेड़ पौधे और जंतुओं को। पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्न में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा की देखभाल करती है? यह हमारा क्या है, W W F World Wide Fund, क्योंकि जो हमारा डब्ल्यू एच ओ है यह हेल्थ सेक्टर को देखता है, ठीक है, यह हमारे हेल्थ सेक्टर को देखता है, और जो हमारा पेटा है यह एनिमल लवर है, ठीक है, एनिमल को देखता है, और जो यू एन है वह राजनीतिक और आर्थिक स्थिति को देखता है, ठीक है। इसलिए पहला ऑप्शन हमारा W W F World Wide Fund सही हो जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि कीटनाशकों के अत्यधिक इस्तेमाल से होगा। अगर हम कीटनाशकों का अधिक उपयोग करेंगे अपने खेतों में, उसका कारण क्या होगा कि जब बरसात होगा तो वे कीटनाशक हमारे खेतों से जाएंगे कहाँ पर, तालाब में, और तालाब में क्या करेंगे, हमारा जल प्रदूषण करेंगे। इसलिए अधिक कीटनाशक प्रयोग से हमारा जल प्रदूषण होता है, ठीक। अगला हमारा प्रश्न है और आखिरी प्रश्न, विश्व उष्मायन के लिए निम्न में से कौन सा कारक है? मतलब किस कारण विश्व का तापमान बढ़ता है? पहला है पेड़ पौधों से निकली गैसें, ठीक है, क्योंकि पेड़ पौधों से जो गैसें निकलती हैं वो हमारी क्या होती हैं, ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन की वजह से हमारे पृथ्वी का तापमान नहीं बढ़ता, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। भट्टियों से निकली गर्म हवा, यहाँ पे गैसों की बात नहीं हो रही है, जो गर्म हवा भट्टियों से निकलती है उसकी बात हो रही है, तो इसकी वजह से हमारा जो वायुमंडल का तापमान होता है तो वो ये गर्म नहीं होता, ये भी ऑप्शन हमारा गलत है। वाहनों से निकली गैसें, हम देखते हैं वाहनों से जो गैसें निकलती हैं उसमें हमारे ईंधन जलते हैं और उसमें C O two, S O two आदि गैसें निकलती हैं, ठीक है, और यही जो होते हैं विश्व उष्मायन के लिए जिम्मेदार होते हैं। और रसोई गैस जो एल पी जी होती है उससे हमारे कोई हानिकारक गैसें नहीं निकलती, तो हमारा तीसरा ऑप्शन सही हो गया, ठीक। इस प्रकार आज हमने जो बाकी के बचे पंद्रह प्रश्न थे उनको भी हल कर लिए, और हमारा जो ई वी एस का दो हज़ार ग्यारह में जो प्रश्न आए थे ते सभी पूरे हो गए। दोस्तों यदि आप सभी को हमारा ये प्रयास अच्छा लगे तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि कमेंट के द्वारा ही हम जान पाएंगे हम आपको कितना समझा पा रहे हैं। यदि कोई दिक्कत आ रही हो तो आप उसको ज़रूर लिखें, हम उसको आगे से सुधार करेंगे। इसी के साथ हम विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।